Hello my dear students, I hope you are all fine and well. Uh, my dear students, आज हम question नंबर 6.2 आपकी जो है एक्सरसाइज का प्रोबेबिलिटी का करते हैं, uh, जिसमें हमें कह रहा है इवेल्युएट द फॉलोइंग <clears throat> सॉरी जिसमें हमें कहता है इवेल्युएट द फॉलोइंग। तो ये छोटे छोटे से कुछ क्वेश्चंस हमें दिए हुए हैं और इसको हमने बारी बारी सबको इवेल्युएट करना है। तो <clears throat> जो कॉन्सेप्ट्स इस क्वेश्चन के अंदर यूज़ हो रहे हैं इम्पोर्टेंट हैं और आपके अगले जो है ना चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस के अंदर यूज़ होने वाले हैं। तो वीडियो को अच्छी तरह देखिएगा और इनको समझिएगा। जी स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले हम एक टर्म के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। इस टर्म को कहते हैं Factorial. Factorial का ये साइन यूज़ किया जाता है, ठीक है, ये वाला साइन जिसको हम एक्स एक्सक्लेमेशन मार्क भी कहते हैं इंग्लिश में, लेकिन Statistics में Factorial का ये साइन होता है, ठीक है। और Factorial का ये फॉर्मूला होता है n factorial equals to n multiply by n minus one factorial. इस फार्मूला को समझने के लिए आपको ये डेफिनेशन देखनी पड़ेगी। किसी भी नंबर का जब हमने Factorial फाइंड करना होता है ना डी स्टूडेंट्स, तो हमने क्या करना होता है, हमने मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। The multiplication of a number, उस नंबर को हमने क्या करना होता है, मल्टीप्लाई करना होता है। किसके साथ? By its previous natural numbers. ये अब बात आपने माइंड में रखनी है कि जो नंबर जिसका हम Factorial लेने जा रहे हैं, हमने उसको उसके प्रीवियस तमाम natural numbers के साथ मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। natural numbers का आपने माइंड में रखना है जो कि ज़ीरो से जो है ना ग्रेटर होते हैं, वन से लेके up to so on positive integers जो होते हैं वो सारे के सारे natural numbers होते हैं। तो इसकी छोटी सी हम एग्जांपल करते हैं जो कि आपका फर्स्ट क्वेश्चन भी है। सेवन का Factorial वो कहता है फाइंड करके दिखाएं। तो अब हमने सेवन का जब Factorial फाइंड करना है तो हमने इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली हमने सेवन को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, by its all natural numbers, previous natural numbers, seven से जो पिछले तमाम natural numbers हैं उनसे, जैसे कि सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे, इसका प्रीवियस natural नंबर सिक्स बनता है, देन फाइव बनता है प्रीवियस, फोर, थ्री, टू और वन, ठीक है। इसको वन तक रखना है because zero is not a natural number. तो six five three four three two one के साथ मल्टीप्लाई किया किसको, सेवन को, जिसका हम Factorial लेने जा रहे हैं। तो इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद इनका जो आंसर आएगा वो हमारा जो वैल्यू आएगी वो हमारा आंसर होगा, ठीक है, सेवन के Factorial का। तो इस फॉर्मूले को हमने यूज़ किया है और इस डेफिनेशन के मुताबिक हमने सेवन का Factorial फाइंड कर लिया। अब इस आपने कंसीडर करना लेट n, ये जो आपके पास n है ये सेवन है, ठीक है। सेवन का Factorial आप लेट करें n factorial है, ठीक है। और इसको आपने क्या किया, ये मल्टीप्लाई किया n को उसके प्रीवियस नंबर से, तो n माइनस वन जो है वो n का प्रीवियस बनता है, ठीक है। तो जिस नंबर का Factorial लेना होता है हमने उस नंबर को उसके तमाम प्रीवियस numbers के साथ मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। इस फॉर्मूले को अब मज़ीद एक और एग्जांपल से समझते हैं जो कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन भी है, जिसमें वो हमें कह रहा है कि sixteen factorial divided by eight factorial. अब हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है और इससे मज़ीद आपको इस फॉर्मूले की अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी। तो सिक्सटीन का Factorial जब हम इसको ओपन करेंगे तो जैसे कि हमने ऊपर किया है, सिक्सटीन को उसके तमाम प्रीवियस natural numbers के साथ डिवाइड करते जाएंगे, ठीक है। और इसी तरह नीचे एट को, ठीक है, जब हम करेंगे तो उसके तमाम प्रीवियस numbers के साथ क्या करते जाएंगे, डिवाइड करते जाएंगे। तो हम पहले सिक्सटीन को करते हैं, sixteen multiply by fifteen multiply by fourteen, then thirteen multiply by twelve into eleven into ten, ठीक है, इंटू नाइन इंटू एट। अब यहाँ पे मैं एट के साथ Factorial का साइन यूज़ करने जा रहा हूँ, एट Factorial. मैंने इसको eight multiply seven multiply by six five four three two one नहीं किया, वो भी कर सकते हैं हम, बट मैंने इसको ऐसा क्यों किया, क्योंकि नीचे है हमारे पास एट Factorial, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन सिंप्लीफाई हो जाता है, इजी हो जाता है। As you know eight factorial और ये दिस एट Factorial ये जो है ये आपस में हो जाएंगे कैंसिल आउट, और बाकी के जो इंटीजर्स हमारे पास बचे हैं, natural numbers बचे हैं, इन सबको हम मल्टीप्लाई कर देंगे और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास एक आंसर आ जाएगा, ठीक है, एक वैल्यू आ जाएगी जो इसका आंसर है वह है five one eight nine one eight four double zero. ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। सिक्सटीन का factorial हमने एट तक खोला, यहाँ पे एट को क्लोज़ कर दिया, चूँकि नीचे वाला भी एट ही था तो हमने उन दोनों को कैंसिल आउट कर दिया। इससे हमारा क्वेश्चन मज़ीद सिंप्लीफाई हो गया। अगर आप ये नहीं करना चाहते तो आप एट को भी मज़ीद इसका factorial ओपन कर लें, इसको भी नीचे वन तक मल्टीप्लाई करवा दें और इसको भी आगे वन तक ले जाएं, तब भी यही सेम आंसर आएगा। तो आपने देखा कि n का factorial जब हमने खोला तो हमने n को उसके प्रीवियस के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, n minus one और आगे factorial साइन लगाया हुआ है, ठीक है। इसी तरह हमने क्या किया, सिक्सटीन का खोला, सिक्सटीन को उसके प्रीवियस से मल्टीप्लाई करते गए, ठीक है, और हमने एट पे जाके स्टॉप करके factorial का साइन यूज़ कर दिया, क्योंकि नीचे भी एक एट factorial था, that's why हमने एट तक क्लोज़ करके उसको कैंसिल आउट करके और ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, ठीक है स्टूडेंट्स। इसी तरह आपने अपने तमाम factorial के जितने भी क्वेश्चन हैं वो इस तरह सॉल्व करते जाने, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ईजी है। जैसे कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो वो आया हमारे पास थ्री पार्ट इसका सेवनटीन factorial जो है डिवाइड किया जा रहा है एट के factorial से और एट factorial मल्टीप्लाई हो रहा है four factorial. Same process, process जो है हम जो हमने ऊपर अप्लाई किया है वही मैं नीचे यहाँ पे करूँगा। सेवनटीन को उसके प्रीवियस natural numbers के साथ मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है, seventeen into sixteen into fifteen into fourteen into thirteen into twelve into eleven ten nine into eight. मैं यहाँ पे भी एट factorial तक इसको स्टॉप कर रहा हूँ बिकॉज़ मेरे पास बटे के नीचे भी एट factorial है और देन फोर का जो factorial है इसको मैं एक्सपेंड कर लूँगा, फोर को उसके प्रीवियस natural numbers के साथ मल्टीप्लाई कर दूँगा वन तक, ठीक है, और इस एट factorial को मैं कैंसिल आउट कर दूँगा ऊपर वाले एट factorial के साथ, ठीक है, और इसका जो आंसर है मेरे पास पर्टिकुलर वैल्यू जो निकलेगी वो आ जाएगा मेरे पास three six seven five six seven two double zero. Next हमारे पास कुछ क्वेश्चन है तीन, उनमें permutation हमने यूज़ करना है और permutation का ये फॉर्मूला आपके सामने लिखा है मैंने, ये आपको आना चाहिए। और permutation की डेफिनेशन भी मैंने आपको बताई थी कि हम जब अरेंज करते हैं ऑब्जेक्ट्स को इन अ डेफिनेट ऑर्डर तो उस अरेंजमेंट को हम permutation कहते हैं। एन पी आर इसकी नोटेशन होती है और n factorial divided by r n minus r factorial, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला है जो हम यूज़ करेंगे। अब जैसे कि क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने उसने दिया हुआ है nine P six, I think nine P six ही है, हाँ जी, आपके क्वेश्चन के अंदर। तो अब जब हम इस चीज़ को नाइन पी सिक्स को हम इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंगली एक्सपेंड करेंगे तो n की जगह पे नाइन लिखा हुआ उसने, ठीक है, तो ऊपर आ जाएगा नाइन का factorial, ठीक है, और r हमारे इस क्वेश्चन में है सिक्स, तो n माइनस are means के नाइन माइनस सिक्स करेंगे और देन उसका factorial ले लेंगे। इसको मज़ीद जब एक्सपेंड करेंगे तो नाइन factorial, ठीक है, इसको डिवाइड करेंगे, नाइन माइनस सिक्स होता है हमारे पास थ्री factorial, ठीक है। तो अब इसको मज़ीद हम आगे करते हैं, नाइन को इसके तमाम प्रीवियस नेचुरल numbers के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे, nine into eight into seven into six into five into four into three का factorial, ठीक है, एंड डिवाइडेड बाय थ्री का factorial. तो ये थ्री factorial और इस थ्री factorial को हम कैंसिल कर देंगे आपस में, और जो बाकी इनको सॉल्व करने के बाद हमारे पास वैल्यू आएगी वो हमारा फाइनल आंसर होगा, और वो आंसर हमारे पास आ रहा है यहाँ पे six zero four eight zero. Next हम पार्ट करते हैं जिसमें हमें वो कह रहा है कि हमने, बल्कि नेक्स्ट आप खुद कीजिएगा, ठीक है। ये जो पार्ट फाइव है ना, ये आपने खुद ही करना है, फिफ्टीन पी सिक्स, ठीक है, इसको आपने खुद सॉल्व करना है। मैं इससे जो है नेक्स्ट पार्ट वो आपको करवाता हूँ, जो कि आपका सिक्स पार्ट है, ठीक है, जिसमें वो क्या हमें वो कह रहा है फाइव पी फाइव। इसको हम जब अपने उस फॉर्मूला के अकॉर्डिंगली जो ऊपर मैंने लिखा हुआ है इसको हम जब एक्सपेंड करेंगे तो ये आ जाएगा फाइव का factorial divided by five minus five factorial, ठीक है। और मज़ीद इसको हम जब सॉल्व करेंगे ये आ जाएगा फाइव factorial ऊपर एज इट इज़ रहेगा, नीचे फाइव माइनस फाइव जो है ये हो जाएगा ज़ीरो factorial. अब यहाँ पे एक नई चीज़ आपको मैं समझाने जाऊँगा, सिंपल सी है, ठीक है। अब ज़ीरो का factorial ज़ीरो से नीचे तो कोई होता ही नहीं है नेचुरल जो है ना नंबर जिसके साथ इसको मल्टीप्लाई किया जाए, क्योंकि जब आप इसको एक्सपेंड करेंगे ना तो फाइव तो एक्सपेंड हो जाएगा, फाइव इंटू फोर, क्योंकि फाइव अपने प्रीवियस नेचुरल numbers के साथ तो मल्टीप्लाई किया जा रहा है, ठीक है, इंटू टू इंटू वन। जबकि जब ज़ीरो को हम एक्सपेंड करेंगे तो यहाँ पे एक चीज़ आपने हमेशा माइंड में रखनी है कि ज़ीरो का factorial जो होता है डियर स्टूडेंट्स वो हमेशा वन के इक्वल होता है। अब ये कैसे वन के इक्वल होता है, इसको समझने के लिए मैं यहाँ पे छोटा सा एक प्रूफ आपको करके दिखाता हूँ, ठीक है। उससे पहले हम इसका आंसर लिख देते हैं। इसका आंसर जब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे सबको और वन जब डिवीजन में आता है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाती है, तो ये इन सारी मल्टीप्लिकेशन का आंसर हमारे पास इसका आ जाएगा वन ट्वेंटी, ठीक है। इस पार्ट का ये आंसर है। अब ज़ीरो का factorial जो होता है वो वन के इक्वल कैसे होता है, ठीक है। इसके लिए हम factorial का फॉर्मूला मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ। पहले तो n factorial आपने पीछे अभी पढ़ा था, इसको हम इसके प्रीवियस numbers का मल्टीप्लाई करते हैं। n मल्टीप्लाई करेंगे n माइनस वन जो कि इसका प्रीवियस होता है natural नंबर, ठीक है, factorial. अब हम लेट करते हैं, सपोज करते हैं कि यहाँ पे हम वन का factorial लेते हैं, वन factorial, ठीक है। तो n की जगह पे यहाँ पे वन आ जाएगा, okay, multiply by one minus one factorial. अब इसको मज़ीद सॉल्व करते हैं तो वन का factorial my dear students जो होता है वो इज़ ऑलवेज वन होता है, ठीक है। और इधर आ जाएगा ये one as it is multiply by, ठीक है, ज़ीरो, क्योंकि ये वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा और factorial साइन, ये वन अगर इसके डिवीजन में हम ले आएँ, वन डिवाइडेड बाय वन करें is equals to zero factorial, ठीक है। और ये जब डिवाइड करेंगे तो इसका आंसर तो वन ही रहेगा और ये is equals to zero factorial. तो यहाँ से हमें प्रूव हुआ कि zero factorial is always equals to one. Third students, इसमें combination को हमने फाइंड आउट करने uh, करना सीखना है इसमें, और combination का फॉर्मूला ये आपने पहले भी पढ़ा है, ठीक है। और इसका formula n factorial divided by r factorial into n minus r factorial है, और एन सी आर इसकी इसकी जो है ना वो नोटेशन होती है जो हम यूज़ करते हैं। अब आपका क्वेश्चन यहाँ पे जो उसने दिया है combination के लिए, वो हम क्वेश्चन नंबर करने जा रहे हैं सेवन, ठीक है। इसमें वो कह रहा है कि आपने फाइव combination थ्री फाइंड करना है, और जब हम इसको हम इसके फार्मूला के अकॉर्डिंगली लिखते हैं तो ये हमारे पास आता है n factorial, क्योंकि एन फाइव की जगह पे है, ठीक है, और डिवाइड करेंगे, नीचे आर है, आर हमारा थ्री है यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखेंगे three factorial into five minus three factorial, ठीक है। और अब बाकी सारा कुछ वही है जो आप पीछे करते आ रहे हैं factorials के क्वेश्चन में, इनको आप एक्सपेंड कर लें। सोल फाइव factorial ऊपर एज इट इज़ आ जाएगा, नीचे थ्री factorial मैंने एज इट इज़ लिख दिया है, इसको मैंने सब्ट्रैक्ट किया है तो टू factorial आ गया मेरे पास, ठीक है। फाइव factorial को मैं इसके तमाम प्रीवियस natural numbers के साथ मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है, इंटू टू factorial ये मैंने टू Factorial तक इसको रखा है, इसको मैं थ्री तक भी रोक सकता हूँ, ठीक है, मर्ज़ी है, लेकिन मैं नीचे से कैंसिल आउट करने जा रहा हूँ टू Factorial को। आप थ्री Factorial तक स्टॉप करके इसको भी कैंसिल आउट कर सकते हैं। तो टू Factorial कैंसिल हो जाएगा इस टू Factorial के साथ, और बाकी हमारे पास बच जाएगा five into four into three divided by three का Factorial जब ओपन करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास three into two into one. तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास इसका आंसर जो एक पर्टिकुलर आंसर है वो आ जाएगा टेन। इनको जब हल करेंगे, ठीक है, तो ये इस पार्ट का आंसर है। बाकी के दो पार्ट्स हैं वो आपके लिए हैं, ठीक है, वो आपने खुद करने हैं और मुझे बताना है कि आपको आ गए हैं वो या नहीं आए। ईजी से हैं, ठीक है, तो वो आपके लिए हैं, प्रैक्टिस के लिए। वीडियो को आज ख़त्म करते हैं, काफ़ी लेंथी होती जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में, और अपना ख्याल रखिएगा। कोई क्वेश्चन हो तो पूछिएगा, वीडियो का लाइक एंड शेयर किया करें, कमेंट्स किया करें, और अपना ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।